News India पर केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri सुपर एक्सक्लूसिव आप News India पर देख सकते हैं। हमारे सहयोगी गौरव मिश्रा ने उनसे एक्सक्लूसिव बातचीत की और इसमें उन्होंने बताया कि Petrol और जो डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, जो स्थिर हो गए हैं, उसके पीछे की असली वजह क्या है।
बेंगलुरु में चल रहा है। हमारे साथ केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी इस वक्त News India पर मौजूद हैं। सर, इस पूरे आयोजन को अगर देखा जाए, डे वन से हम लगातार देख रहे हैं, तमाम लोगों के साथ आप मिल रहे हैं, बात कर रहे हैं, आज किस तरीके का पूरा दिन रहा, क्या-क्या आज अहम फैसले लिए गए?
देखिए, मैं सबसे मिल रहा हूँ जो हमारे 35 मिनिस्टीरियल लेवल रिप्रेजेंटेटिव्स आए हैं, उनमें से ज़्यादातर से मैं मीटिंग की कोशिश कर रहा हूँ। हमारे सचिव, हमारे बाकी जो मिनिस्टीरियल रिप्रेजेंटेटिव्स आए हुए हैं हमारी तरफ से, ऐसी प्लूरीलैटरल और मल्टीलैटरल सेटिंग्स में बहुत मल्टीपल मीटिंग्स होती हैं। पर जो मुझे सबसे बड़ा टेक अवे ये लगता है कि चाहे मैं अमेरिकन अभी एक डेलीगेशन से मैंने बात की जिसमें सारे उनकी बड़ी कंपनीज थी, उनके जो जो बिजनेस एसोसिएशन है, यूएस आईबीसी और दूसरे वाले, सब बड़े खुश हैं कि उनको हमारी कंपनीज के साथ रिएक्ट करने में, वहाँ पे उनके साथ बात आगे बढ़ाने में मदद हो रही है। वो जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो निर्णय लिए हैं अभी हाल में, उनके बारे जो हमारी नीति है, कैसे हम लोग एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन की और तेजी से बढ़ रहे हैं, ग्रीन एनर्जी, तो there is a lot of buzz and satisfaction on the rest you can see in the crowds.
Sir, प्रधानमंत्री की अगर बात करें, ई ट्वेंटी fuel की अगर हम बात करें, इथेनॉल पर लगातार बहुत दिनों से काम हो रहा है, 2013-14 से इसकी शुरुआत हुई, किस तरीके?
इथेनॉल पे काम 2014 से पहले हो रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूँ 2005 में से काम हो रहा है। 2006 में जब मैं ब्राजील गया एज एम्बेसडर, उस समय हम लोग कोशिश करते थे कि 5% ब्लेंडिंग हो, वही नहीं हम कर पाए क्योंकि हमारी नीतियाँ ठीक नहीं थी। अभी पॉलिसी ठीक है तो उससे क्या हुआ कि हमें जो 10% का ब्लेंडिंग का टारगेट था नवंबर 2022 तक, वो हमने 5 महीने पहले कर लिया। अभी आपका 20% का टारगेट है 2030 का, आप उसको 5 साल पहले कर रहे हो। कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने ई ट्वेंटी जो मिक्स्ड ब्लेंडेड fuel है उसको उन्होंने 2 महीने पहले इंट्रोड्यूस कर दिया। देखिए, अगर आपका नीति ठीक है, आपकी तैयारी ठीक है, आप सही मायने में अपने स्टेक होल्डर्स को साथ ले जाकर चल रहे हैं, तो जो भी आप टारगेट्स करते हैं आपको कॉन्फिडेंस आता है वो टारगेट से पहले आप कंप्लीट कर पाएंगे।
एक आखिरी सवाल सर, अगर बात करें अ, Petrol और डीजल की कीमतों को लेकर के, तमाम इस मसले पर भी बातचीत चल रही है, कई देशों के साथ भी बातचीत हुई, क्या कम होने के आसार हैं? तमाम जनता इस चीज़ का इंतज़ार कर रही है, मार्च में कोई बड़ी सौगात।
देखिए, ऐसा है, ऐसा है, इस समय सारा जो हमारा एनर्जी स्पेक्ट्रम है उस पर दबा के काम हो रहा है। अब अभी आपने देखा बजट में कई ऐसी चीजें अनाउंसमेंट्स हैं। आप देखिए आगे चलते आ, आ, पहले उससे पहले बजट से पहले आपने जो आ, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो निर्णय लिया वो इलेक्ट्रोलाइजर के लिए 19,700 करोड़ का, बजट में आपका 30,000 करोड़ 35,000 करोड़ है कैपिटल एक्सपेंडिचर और ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन का। इस सब में मैं समझता हूं कि आप आगे चलने वाले में काम होगा। क्या अनाउंसमेंट्स होगी, क्या होगा, वो उचित नहीं होगा कि मैं अभी बैठ के, और मैं वैसे भी हम लोग बड़े इन चीज़ों को सिस्टमेटिकली करते हैं। अगर आपने वेदर सोलर कुकर के कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसका अनवेल किया, उसको उसका क्या मतलब, उसका मतलब है हाईएस्ट पॉलिटिकल लेवल इस पे रिसर्च जांच हो गई है और हम लोग तैयार है इसको कमर्शियली आगे बढ़ाने में।
आज आप गए भी थे वहाँ पे जब ये लॉन्च हुआ था, क्या इसको आगे किस तरीके से मार्केट में ले जाने की तैयारी है आम लोगों तक अगर हम बात करें,
देखिए इसमें इसको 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 इसमें टेंडर्स इशू होंगे और उसमें आप कमर्शियल कमर्शियली ये सिंगल कुकटॉप और डबल बर्नर वाले मार्केट में आएंगे।
आम लोगों को लाभ?
जी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद न्यूज इंडिया से बातचीत करने के लिए। कैमरामैन शिव कुमार भारद्वाज के साथ गौरव मिश्रा, न्यूज़ इंडिया, बेंगलुरु।
तो केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी को आपने सुना, एक्सक्लूसिव बातचीत गौरव मिश्रा हमारे सहयोगी के साथ उन्होंने।